हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ नमी मुबश्रा और तालिबा आबिदा के रवाहिकीन को इनसाफ की तलाश जड़ावाला के शेहरियों का पारा हाए जगा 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 इहतिजाज पुलिस का भी एक्शन दो मुच्सवा अफराद गिरफतार कर लिए चीफ जस्टिस ने आईजी पंजाब से 48 घंटे में रिपोर्ट तलब कर ली अलवेज लोटिंग एवरिवेर लोट शेडिंग इस दियर रमजान इस कमिंग और इस पीपल आर नाट टेकिंग केर अव पबलिक आई यम पबलिक याद रखना मिस्टर मुराद अली शाद, मिस्टर वजीर आज़म, एवरिवन मेरा हाथ क्यामत के दिन आपके गिरिबान पर होगा कराची में बद्तरीन लोट शेडिंग पर शेहियों की आहो बुका कारुबार समयत नजा में जिन्दगी ठप हो गया परिशान हाल अवाम का चीफ जस्टिस से नोटिस लेने का मतालबा शरीफ खानदान के खिलाफ नेब रिफरेंसेज, साबख वजीर आजम नवाज शरीफ और मरियम नवाज इहतसाब अदालत में पेश वकील खौजहारिस की जे आईटी सरवरा वाजब जिया पर जराह जारी रहेगी खानून बनाना और तरामीम करना पारलिमन्ट की सवाब दीद है आर्मी शीफ ने अटाहरमी तर्मीन के हवाले से बयान नहीं दिया हलका बंदियों में फाज का कोई किरदार नहीं बरवक्त इलेक्शन हर पाकिस्तानी की खाहिश है डीजे आईएस पियार मेजर जेनल आसफ गफूर का इंटर्वियू तबदीली सिर्फ वोट की ताकत से आनी चाहिए सियासी इतफाक राय का इहतराम ना करना तबाही होगा आसिक वली जर्दारी का नोडेरो में पार्टी जलास से खिताब जुल्फिकार अली भुटो की 49 वी बरसी पर गड़ी खुदा बख्ष में तक्रीब की तैयारिया मुकम्मल मैं एक्तदार वरीबों के लिए जाता था मैं एक्तदार वैरत के शुक्र के लिए जाता था अधर जबाद करोगे इवाद के करोगे खुदा अधी के सब करोगे खल्का बंदियों पर एतराजाद एलेक्शन केमिशन अपीलों पर आज से समाद करेगा पंदरा दर्खास गुदारों को नोटिस जारी एक माह में थमाम इतराजाद निम्टाए जाएंगे MQM को एक और धचका रुक्ने कौमी असमली मुजम्मिल खुरेशी आज कमाल के हो जाएंगे पाकिस्तान हाउस में दुपहत धाई बजे प्रेस कांफरेंस बुला ली गए पापा के साथ जाओं फिस जीज लेखेंगे जब लड़ खड़ाएं कदम थामा है हाँ मेरे बाबा है साथ हैदरबाद का नوجवान दीपक टांग के इलाज के लिए मसीहा का मुंतसर चार साल कबल मुबयना पुलीस मुकाबले में एक टांग से माजूर हो गया दूसरी टांग के इलाज पर सारी जमा पुंजी लगा दी इलाज ना हो सका नन्ना बेटा वालिद के साथ खेलने को बेकरार भारत की रियासती देहशत गर्दी के खिलाफ मखमुजा कश्मीर में मुकमल हर्तान ताली में इदारे और कारोबारी मराकिस भी बंग जबर की खिलाफ बहादूर कश्मीरी नौजवान ने पाकिस्तानी पर्चम लहरा दिया कश्मीरियों पर मजालिम की बात क्योंकि शाहिदा अफीदी के ट्वीच पर भारती मीडिया चराख पा हो गया बूम बूम के खिलाफ जहरीली मुहिम शुरू अमरीका में खातूने यूट्यूब हेड़कॉर्टर्स में घुसकर गोलियां बरसा दी मंगेतर समय चार अफराज जखमी फाइरिंग के बाद खुद को भी घूली मारकर जिंदगी का खात्मा कर लिया जीन और अमरीका के दर्मियान तजारती कशीदगी में इजाफा वाइट हाउस ने तेरा सो चीनी दरामदाद पर टेक्स पच्चिस फीसद बढ़ा दिया बुलिटिन में आपको खुशाम अदीद कहते हैं सबसे पहले आपको बताएं कि एतसाब अदालत में एवन फील्ड प्रॉपर्टीज रेफरिंस की आज फिर समात हो रही है साबख विजिराजम नवास शरीफ अदालत में पेश हुए अदालत के बाहर साफियों से गेर रिसमी आज भी गुफटगू की कहा विलोजिस्तान में हालिया दिनों में होने वाली तबदीलियां मश्कूक हैं उन्होंने ये भी कहा कि चेर्में सेनेट एक मश्कूक शख्स को बना दिया गया है जर्दारी जो काम कर रहे हैं वो शर्मनाक है साथी साबख अजीर आजम नवास शरीफ ने भी कहा कि मुल्क अंग्रेजों से आजाद करवा कर मार्शल लाओं में कैद कर दिया गया इलेक्शन के इलतवा की गुनजाइश नहीं ये भी कहा गया साबख अजीर आजम की जानब से और साबख अजीर आजम ने भी कहा कि सारा काम चीफ जिस्टिस के हाथ में दे देना चाहिए पार्लिमंट और मकनना की कोई जरूरत नहीं है राजा ऑस्मान ताहिर हमारे नमाइदे हमारे साहत मौझूद उन से मज़ीब बात करते हैं तफसिलाद जान लेते हैं राजा ऑस्मान बताईएगा अब तक की समाध से मुतालेक और साबख अजीर आजम की गुफटगों से मुतालेक जी बिल्किल नैब कोट में समात जारी है एवान फिल्ड से मतलिक जो वाजिद जिया हैं उनके उपर जिरा हो रही है इसे कबल मिया नमाज श्रीफ ने गहर रस्मी गुफ्तगों में ये कहा कि जो अबरोजिस्तान में हालिया जो तब्दिलियां हुई हैं ये मश्कुक हैं और मैंने अब्दिर्याद को भी कहा कि इसका फूरीड नोटस नहीं इनका ये भी कहना था कि चीफ जस्टिस साब को दूद के कीमतों के चक्र में लगे हुए हैं और इतने केसी स्पैंडिंग पड़े होएं लोग अदालतों मैं और होरे हैं इनका यह भी कहना हैं कि लोग ने से watch से इंतजार कर रहे हैं ये फैसले आए जा आए जा अवह आप ऑन इसका कोई फैसला नहीं हुआ रिझे का की कापी के लिए लिए बिए मिल गई है वाजद जिया ने कहा कि साथ MLA से मतलिक भी रिकार्ड मिल गया है साथ MLA के बारे में खवाज़ हारिस के सवाल पर नए प्रोसीक्योटर ने इतराद उठाया है जिसके ओपर इनका ये कहना था सरदार मुदफिक का कि एक ही सवाल बार बार पूछा चारा है जिसके पर खवाज़ हारिस ने कहा कि आप मेरा जिसके ब Nuclearãy Hashan और पर मेरे रिकार्ड पर ले आएं जिरा जिराए जिसके बार उखिदे को की उन्हें लोड़ शेडिंग हो रही है इस पर मैह ह्कूमत बाद करोंगा लेकिन सवाल ये है कि अगर मुस्लिम लीग नून के ही जो लोग हैं वो हुकूमत में हैं उन्हीं का वजीर आजम है तो फिर आखिर ये बयानात किस तरह से कांट्रिडिक्ट कर रहे हैं हुकूमती पॉलिसी दर साबक वजीर आजम नवाश शरीफ के हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चाहदी सा हैं तो पिर ये दो नहीं हो सकता कि उनका नोटस ना लिया जाए खुदा के लिए उनकी आलब से रहम खाएं वो मुझाफराबाद में जाकर ये कह सकते हैं कि जनाब अली मेरी खुमत होती तो किश्मीर अदाद हो जाता तो आप ये देखें कि वजीर आजम जो हैं वो कहता ना वजीर आजम नहीं हूं जो नाहल हो चिक हैं वो कहता है मेरी खुमत नहीं रही है तो ये सारा क्यास और ये सारी खुमत चला कौन रहा है जी पिर कौन चला रहा है ये और लोड शेडिंग इतनी बुरी हो नहीं है कि इनकी चीखें निकल जानी है इनको अलेक्शन में कर और शेडिंग खत्म हो गई थी, ये सब क्या जबानी जमाखर्च था? पानी की बहुत बड़ी शाटेज आए, ये सर्दियों में बिजली देते हैं और गर्मियों में गैस देते हैं, और जितनी लाइने और जो कुछ ये ऐलेक्शन पे खरच कर रहे हैं, फिनांशल क्राइसिस इतना सीरियस है, कि सबसे ज्यादा अगर इस मुल्क में कोई रेल्ड अच्छा शेख रशीद आमद साब आपने जो बात की टू थर्टी टू के पैरा सिक्स की ववाजच अधरी साथ में हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर वकील भी हैं और तरीक इंसाथ की तरिजमानी भी करते हैं, ववाजच वाज़च अधरी साब आपको शामिले कायद करते नजर आ रहे हैं। दूसरी तरफ बिजली की उपर हजार एक हजार ट्रिलियन रुपे से ज्यादा आपने जो है वो सकलर डेट खड़ा कर दिया है। में वो सिर्फ एक है और वो यह है कि अलेक्शन नहीं हो रहे हैं। अलेक्शन के इल्टवा की किसी फिनेंशल एमर्जनसी की किसी सियासी एमर्जनसी की पाकिसान में कोई गुझाइश नहीं है। पाकिसान में इंतखाबाद के इल्टवा के उपर कोई इसकी कोई गुझाइश नहीं है। बलकुल वाज़ है। लोड शेडिंग की बात हो रही थी और लोड शेडिंग इन दिनों कराची में खासी हो रही है। गर्मी की शदीद लहर है। ओर्मी की शदीद लहर है।